का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cdp_queen_himanshi_mam पर। दोस्तों, हम कर रहे हैं अपनी हिंदी की बेहतरीन तैयारी और बेहतरीन तैयारी के साथ हम आपके लिए रोज़ लेकर आ रहे हैं 30 से 40 प्रश्नों की बेहतरीन सीरीज। तो उस सीरीज का अगला भाग शुरू करते हैं अभी, जिससे रिलेटेड क्वेश्चन करने हैं आप लोगों। आप लोग कोशिश करना कि अधिक से अधिक आपके सही आंसर निकलें और बाद में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि 30 प्रश्नों में से आपके कितने सही निकले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। पहला है क्वेश्चन, देखते हैं। सखी सहित गोपाल के उरगुंजन की माल, बाहिर लसति मनोपिय दावानल की ज्वाल। तो प्रयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है हमें बताना है। ये जो पंक्तियाँ हैं ऊपर की, इनमें कौन सा अलंकार होगा हमें ये बताना है। तो यहाँ पे दिया है, देखिए पहचानिए कौन सा अलंकार होगा। यहाँ पे एक दिया है मनो, तो जहाँ पर मनो जनो मनोजनो ये स-, इस प्रकार के शब्द आ, आ जाते हैं, वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है? वहाँ पे होता है उत्प्रेक्षा अलंकार। क्या आता है? मनहु मनु, है ना, मनो जनो जनहु जानो, इस प्रकार के शब्द आते हैं तो कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। मैं पूरा पढ़ने की जरूरत भी नहीं थी, अगर हम देख लेते एक जगह पर लगा है मनो तो फिर समझ लो कि उत्प्रेक्षा अलंकार है यहाँ पर। आगे चलते हैं। इलायची का तत्सम शब्द होगा, क्या बताना है? इलायची का तत्सम शब्द क्या होगा? बताइए आप लोग आंसर कीजिए। इलायची का तत्सम शब्द क्या होगा? तत्सम बताना है। तत्सम इलायची का हो जाएगा, क्या होगा? एला। क्या हो जाएगा? एला। आगे चलते हैं। निम्न में से कौन सा शब्द योग रूढ़ है? दोस्तों कोशिश कीजिए कि सही आंसर आपके निकले। निम्न में से कौन सा शब्द योग रूढ़ है? अब तक आपकी तैयारी हो चुकी होगी, अब बाकी है सिर्फ आपकी प्रैक्टिस, और वही प्रैक्टिस करवा रहे हैं हम आपको। निम्न में से कौन सा शब्द योग रूढ़ है? पवित्र गंगा, दिन जलज, इसमें से कौन सा शब्द ऐसा है जो योग रूढ़ है? तो इसका हो जाएगा जलज। कौन सा? जलज कैसा है? योग रूढ़। आगे चलते हैं। अगला है, मैंने में शैली अपनाई, मैंने में शैली अपनाई, देखा एक दुखी निज भाई। ये देखिए, यह प्रसिद्ध पंक्ति किसकी है ये बताना। ये जो पंक्तियां हैं ये किसकी हैं? मैंने मैं शैली अपनाई, देखा एक दुखी निज भाई, ये पंक्तियां किसकी हैं? जयशंकर प्रसाद की हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की हैं, महादेवी वर्मा की हैं, या फिर मुंशी प्रेमचंद की हैं। आंसर कीजिए आप लोग। मैंने मैं शैली अपनाई, देखा एक दुखी निज भाई, ये पंक्तियाँ किसकी हैं? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। किसकी हैं? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर आते हैं। पंक्तियाँ दी गई होंगी या फिर किसी पुस्तक का नाम दिया होगा, उसके राइटर मतलब पूछे जाते हैं। तो इस प्रकार की प्रैक्टिस आप अपनी जारी रखना, ये पंक्तियाँ पढ़ते रहना। जो फेमस राइटर हैं उनकी पंक्तियाँ जरूर पूछी जाती हैं।
आजीवन में कौन सा समास है? क्या बताना है? आजीवन में कौन सा समास है? तत्पुरुष, अव्ययी भाव, कर्मधारय या फिर बहुव्रीहि। आजीवन में कौन सा समास है? तो आजीवन में कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास है। कौन सा है? अव्ययी भाव समास है आजीवन में। आगे चलते हैं। किस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं? काफ़ी आसान क्वेश्चन है। किस समास के दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। तो अब तक आप लोगों ने आंसर कर लिया होगा अपना। होते हैं द्वंद्व समास के, जैसे माता पिता, भाई बहन, दिन रात, तो इस प्रकार से दोनों पद इसमें प्रधान होते हैं। माता भी, पिता भी, भाई भी, बहन भी, दिन भी, रात भी, तो दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। आगे चलते हैं। तपोभूमि का संधि विच्छेद क्या है? क्या बताना है? तपोभूमि का संधि विच्छेद इनमें से कौन सा हो जाएगा? चारों को देखिए और आंसर दीजिए आप लोग। इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है? तपोभूमि का। तपोभूमि का कौन सा सही संधि विच्छेद होगा? आंसर कीजिए, जल्दी जल्दी कीजिए आप लोग। तपोभूमि का कौन सा होगा? तपोभूमि कैसी विसर्ग संधि, कैसी संधि है ये? विसर्ग संधि है, तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, तपः भूमि। आगे चलते हैं। जलोर्म में संधि है। अब बताना है कि जलोर्म में कौन सी संधि है। देखिए, दीर्घ संधि है, गुण संधि है, ये यण संधि या फिर अयादि संधि है। जलोर्म में कौन सी संधि है? क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर कीजिए आप लोग। जलोर्म में संधि है गुण। कौन सी संधि है? गुण संधि। आगे चलते हैं। या रा ला वा किस प्रकार के व्यंजन है? या र ल व किस प्रकार के व्यंजन है? आंसर कीजिए। तालव्य है, ऊष्म है, अंतस्थ है या फिर ओष्ठ है। या रा ल व किस प्रकार के व्यंजन है? क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर कीजिए आप लोग। या रा ल व किस प्रकार के व्यंजन है? दोस्तों कोशिश कीजिए सही आंसर करने की। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कैसे व्यंजन है ये? अंतस्थ व्यंजन है। आगे है अनुनासिक का संबंध होता है। अनुनासिक का संबंध होता है। ऑप्शन देखते हैं, केवल नाक से, केवल मुंह से, नाक और मुंह दोनों से, या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए और आंसर कीजिए आप लोग। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नाक और मुंह दोनों से होता है अनुनासिक का संबंध। आगे चलते हैं। कुत्ता का पर्यायवाची शब्द है, क्या बताना है? कुत्ता का पर्यायवाची शब्द कौन सा होगा? श्वान होगा, हत्यारा होगा, कृपाल होगा या फिर रदन होगा। कुत्ता का पर्यायवाची शब्द।
आंसर कीजिए आप लोग दोस्तों, जल्दी जल्दी कीजिए। कुत्ता का पर्यायवाची शब्द, तो ग्यारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्या होता है? स्वान। आगे चलते हैं। इंद्र का पर्यायवाची शब्द है, अब बताना है इंद्र का कौन सा पर्यायवाची शब्द है इनमें से? विधाता है, कुमाता है, सहचर है या फिर पुरंदर है। काफ़ी आसान पर्यायवाची आज हमने दिए दोस्तों, तो आप लोग इनको कोशिश करना कि ये आज के क्वेश्चन आपसे गलत ना हो। इंद्र का पर्यायवाची शब्द कौन सा इनमें से है? तो इसका हो जाएगा पुरंदर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। आगे चलते हैं। कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? संज्ञा, sarvnaam, विशेषण, क्रिया। किनके साथ जुड़ते हैं कृदंत प्रत्यय? क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर कीजिए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्रिया हो जाएगा। आगे चलते हैं। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। बताइए इनमें से कौन सा शुद्ध लिखा है? संश्लिष्ट। चारों ऑप्शन को देखिए और आंसर कीजिए। संश्लिष्ट जो है वो कौन सा सही तरीके से लिखा गया इन चारों में से? क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर कीजिए आप लोग। संश्लिष्ट कौन सा सही लिखा है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये सही लिखा है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखिए। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? गुजराती है, मराठी है, उड़िया है और सिंधी। इनमें से कौन सी ऐसी भाषा है जो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है इन चारों में से? आंसर करिए दोस्तों जल्दी जल्दी से। इसका हो जाएगा मराठी। कौन सी? मराठी। आगे चलते हैं। जिसके बराबर का कोई ना हो, जिसके बराबर का कोई ना हो उसको क्या बोलते हैं? लोकातीत, विलक्षण, असाधारण, अनुपम। जिसके बराबर का कोई ना हो, आंसर कीजिए। जिसके बराबर का कोई ना उसको बोलते हैं अनुपम। क्या बोलते हैं? अनुपम। आगे देखते हैं। वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो, क्या पूछा गया है? उस भाई को क्या बोलेंगे जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो? ऑप्शन देख लेते हैं। सहोदर, औरस, अन्योदर, जनक। इन चारों में से उसको क्या बोलते हैं जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ भाई हो? तो इसका आंसर हो जाएगा अन्योदर, ऑप्शन नंबर सी। आगे चलते हैं। अवार्चीन का विलोम शब्द है। अवार्चीन का विलोम शब्द क्या होगा? प्राचीन, नूतन, नवीन, नव्य।
आंसर करिए दोस्तों। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्राचीन। आगे चलते हैं। मूक का विलोम शब्द है, क्या बताना है? मूक का विलोम क्या होगा? मूक का विलोम बताइए क्या हो जाएगा? मूक का विलोम हास होगा, वाचाल होगा, अमूक होगा, गौड़ होगा। तो मूक का विलोम हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, वाचाल। क्या होगा? वाचाल। आगे चलते हैं। हाथ का मैल का अर्थ है, बताना है हाथ का मैल का क्या अर्थ है? भारी वस्तु, कीमती वस्तु, महंगी वस्तु या फिर तुच्छ वस्तु। हाथ का मैल बताइए, आंसर करिए जल्दी जल्दी। हाथ का मैल का अर्थ क्या हो जाएगा? तुच्छ वस्तु। क्या होता है? साधारण चीज या तुच्छ वस्तु। आगे चलते हैं। अंगुली पर नचाना, अंगुली पर नाचना है, नचाना नहीं है, सॉरी, अंगुली पर नाचना का अर्थ बताना है। नाचना, अंगुली पर नाचना का अर्थ हो जाएगा, ऑप्शन देखते हैं, अंगुली में चोट लगना, आरोप लगाना, खुश करना या फिर किसी की इच्छा अनुसार चलना। अंगुली पर नाचना का अर्थ हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, किसी की इच्छा अनुसार चलना। आगे चलते हैं। निम्न में अन्य तीन से भिन्न शब्द में छांटना है। जलज, अंबुज, नीरज और तूड़ में भिन्न कौन सा शब्द है बताइए आप लोग। इन चारों में एक ऐसा शब्द है जो बाकी तीन से अलग है, तो वो कौन सा शब्द है? वह है ऑप्शन नंबर डी, कौन सा? तूड़। आगे चलते हैं। मानस का हंस के उपन्यासकार कौन है बताइए। मानस का हंस के उपन्यासकार कौन है? मुंशी प्रेमचंद होगा, वृंदावन लाल वर्मा हो जाएगा या फिर जयशंकर प्रसाद या फिर अमृतलाल नागर। मानस का हंस कई बार पूछी गई है ये उपन्यास, मानस का हंस। अब तक आप लोगों ने याद भी कर लिया होगा दोस्तों, क्योंकि एग्जाम बहुत ही पास है अब। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अमृतलाल नागर। किसका है ये मानस का हंस? अमृतलाल नागर का। विनय पत्रिका के रचयिता कौन है बताइए। विनय पत्रिका के रचयिता हैं, विनय पत्रिका के रचयिता कौन है? ये भी बहुत ही आसान ये है, ऑप्शन नंबर सी, कौन है? तुलसीदास। आगे चलते हैं। हिंदी के प्रथम कवि कौन थे? क्या बताना है? हिंदी के प्रथम कवि कौन थे? हिंदी के प्रथम कवि कौन थे?
स्वयंभू थे या फिर कालिदास थे, सरहप्पा थे या फिर हेमचंद थे? हिंदी के प्रथम कवि कौन थे? आंसर कीजिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको याद कर लेना अगर आपको ना याद हो तो। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सरहपा। कौन थे? सरहपा। आगे चलते हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम हिंदी साहित्यकार कौन थे? बताना है। ज्ञानपीठ से सम्मानित प्रथम हिंदी साहित्यकार। ऑप्शन देखते हैं, जयशंकर प्रसाद, माखनलाल चतुर्वेदी, सुमित्रानंदन पंत, रामधारी सिंह दिनकर। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम हिंदी साहित्यकार कौन थे? ऑप्शन ए जयशंकर प्रसाद, माखनलाल चतुर्वेदी, सुमित्रानंदन पंत, रामधारी सिंह दिनकर। तो छब्बीस का हो जाएगा सुमित्रानंदन पंत। सुमित्रानंदन पंत जो थी ये ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम हिंदी की साहित्यकार थी। आगे चलते हैं। निम्न में पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। पुल्लिंग कौन सा? जीरा, मिर्ची, सुबह, दृष्टि, इनमें से पुल्लिंग कौन सा शब्द है ये हमें बताना है। निम्न में पुल्लिंग, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्या है? जीरा जो है कैसा शब्द है वो पुल्लिंग है। आगे चलते हैं। sarvnaam के कुल कितने भेद हैं? क्या बताना है? sarvnaam के कुल कितने भेद हैं? आपको बहुत बढ़िया तरीके से सब पढ़ा है मैं, संज्ञा, sarvnaam, विशेषण और क्रिया। अगर आप लोगों ने हमारे ये हिंदी के क्लासें नहीं देखी हैं तो प्ले प्ले लिस्ट में जाइए और देखिए, संज्ञा, sarvnaam, क्रिया, विशेषण, ये सारी क्लासें बहुत ही अच्छी तरीके से हमने आपको करवाई हैं। तो sarvnaam के कुल कितने भेद हैं आपको ये बताना है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कितने भेद हैं? छः भेद हैं। आगे चलते हैं, आज का अंतिम क्वेश्चन है ये, शिव का विशेषण है। शिव का विशेषण क्या हो जाएगा आपको बताना है। शिव का विशेषण, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सेव। क्या होता है? शिव का विशेषण होता है सेव। तो दोस्तों आपको हमारी क्लास कैसी लगी आप ज़रूर बताना ये। और हम कोशिश कर रहे हैं कि आप, आपके एग्ज़ाम में हमारी ही क्लास से क्वेश्चन फंसे आपको ज़्यादा से ज़्यादा। तो आप लोग हमारी क्लास को अधिक से अधिक लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने मित्रों के पास और चैनल को Subscribe कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.